नवस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे जीवने के बारे में यानि के बायोगराफी तो हम लोग बहुत लोगों की जैसे आपके पिदान मंत्री हो गए या जो चर्चा में रहते हैं लोग उनकी बायोगराफी देख चुके हैं आपके सभी पिदान मंत्री दे कुं सरभफनलि राधा किश्णन की बायवी रविव के वारे में डोक्टर हम सरभफनलि राधा किश्णन के वारे में दोग जानेंगे अभी ककल कोई ओई मेल पर केस्मस कर रहा था कि सरो आ शर्ष्टपती का चुनाओं कैसे होता है तो याद रखना भारत का राष्ट्पति देश का राष्ट अध्यक्च होता है और भारत का पिथम नाग्रेवी भी होता है कि गराश्ट्पति बॉट्पति है जुग आपका उसके पास भारती सबसक्ति सैना की सर्वोछ क्मान होती है और भारत के राष्ट्पति का चुनाव लोक सभा पिलस राजी सभा पिलस विदान सभा के निर्वाचित सदस क्या यह एक सब याद रखना निर्वाचित सदस मनोनी सदस नहीं निर्वाचित सदस इसका इनका चैन करते हैं और जैसा कि आपको पता होगा राष्ट्पति जी क का रिकाल पांस साल का होता है अ कि थो चाहए यौक दोकटर साहब यौक दूसरे राश्पति है कि पहले आप की दोक्टर राजंथन पर साथ है यह आक दूसरे राश्पति है देखिए दोक्तर और साहमने कितने अच्छी बात कहीं थी सिक्षक हुआ है नहीं जो चात के दिमाग में तत्थों को जवरन ठूंसे बलकि बास्तविक सिक्षक तो हुआ है जो उसे आने वाले कल की चुनोतियों के लिए तेजार करें कि देख लिए है यह आपका सरफली राधा किस्नन की बारे में राधा किस्नन ने बोला था कभी अगर डॉक्टर साब पर कुछ लिखने के लिए आता है तो आप इस तरह की कोट डाल दिया करिए क्या होता है कि आंसर एक देखने में अच्छा लगने लगता है क्वाइल्टी भरा हो जाता है तो चलिए सबसे पहली बात करते हैं हम लोग सरफली राधा किस्नन जी का जिनम और प्यारग्विक जीवन डॉक्टर सरफली राधा किस्नन का जिनम पास सेप्टमबर कब पास सेप्टमबर 1888 को तमिलाडू के तिरूतनी गाओं गराम में मद्राज में एक ब्रहमर परिवार में हुआ था तो डॉक्टर सरफली राधा किस्नन का जिनम कहां हुआ था तो याद रखना है तिरूतनी गराम मद्राज तमिलाडू में कह हुआ पास सेप्टमबर 1888 को उनके पुर्खे सरफली नामक गाओं में रहते थे इसलिए राधा किस्नन के परिवार के सभी लोग अपने नामों क नाम के आंगे उनका गाओं का नाम जोड़ दिया जाता है या बाद में जोड़ दिया जाता है तो इसी तरह सरफली उनके गाओं का नाम था राधा किस्नन उनका नाम था ठीक है आपके पिता का इनके पिता का नाम सरफली वीरा स्वामी और माता का नाम सीतम्मा तो राधा रादा किष्णन के चार भाई और एक बहन थी तो रादा किष्णन ने 16 साल की उम्में अपनी दूर की चचेरी बहन सियाक कमों से साधी कर ली तो पहले क्या बता था कि छोटी की उमर में साधी कर दी जाती थी आपने डॉक्टर डाजिन साहब की बारे में देखा है पहले रा रादा किष्णन नंसाफ की कितने मच्छी थे पांच बेटी और एक बेटा इनके बेटी का नाम सरफली गोपाल था जो भारत के महान इतियासकाल थे रादा किष्णन जी की पतनी की मौत 1956 में हो गई थी पारती किर्केट टीम के महान खिलाड़ी वीवी एस लचमट इनी क खांदां से ताल्लोग रखते हैं तीक कभी अगर पूंच लें तो याद रखना एचे बात करते हैं डॉक्टर सभफली ज्यादा किष्णन की सिख्छा के बारे में एजूकेशन के बारे में डॉक्तर रादा किष्णन का बच्पन तिरुमनी गाउं में ही विदीत हुआ व मिशन स्कूल तिरुपती में दाखिला करा दिया जहां भी 1896 से 1900 तक रहें सन 1900 में डॉक्टर सरफली रादा किष्णन ने बेलूर के कॉलेज से सिख्छा गर्ण की ततपश्या मद्राख किष्णियन कॉलेज मद्राख से अपनी आंगे की सिख्छा पूरी की वह वहीं से ही एक मेधा भी चात थे वह सुरूं से ही क्या थे मेधा भी चात थे इन्होंने 1906 में दर्सन सास्त में एमे किया तो रादा किष्णन धी को अपने पूरे जीवन सिख चाहित करते हैं डॉक्ट्र साप के करियर की शुरूवाद की से तो 1909 में राधा रशीडेंशी में मद्रास तो रियरुनी建श में दर्सन सास्त की साइट प्रध्यापदय बनिए लेके मैसूर यूनिवर्सिटी के द्वारव उन्हें दर्संसास्त की प्रोफेसर की रूम में चुना गया तत्पश्चाद भी इंग्लेंड की ओक्सपोर्ड यूनिवर्सिटी में भारतिय दर्संसास्त की सिक्षप बन गए सिक्षा को राधा किष्णन पहला मत्त देते थे यही कारण रहा है कि वो इतनी इतने ज्ञानी विद्वान रहे सिक्षा के पती रोजहान ने एक मजबूत व्यक्तित पिदान किया था हमेशा कुछ नया सीखने पढ़ने के लिए उतारू रहते थे जिस कॉलेज से इनों ने एमे किया था वहीं काहिने उपकुलपती बना दिया गए किन्तु डॉक्टर राधा कृष्णन ने एक वर्ष के अंदर ही इसे छोड़कर बनारस विश्विद्याले में उपकुलपती बन गए इसी दौरान विद्धर्शन सास्त पर बहुत सीपोस्त के भी लिखा करते थे डॉक्टर राधा कृष्णन बेवेकानंद और वीर सावरिकर को अपना आदर्स मानते थे इनके बारे में इन्होंने गहन अध्यन कर रखा था डॉक्टर राधा कृष्णन अपने लेखों और भासरों के मध्यम से समूचे विश्व को भारतिय दर्शन सास्त से परचित कर कि दोक्टर राधा कृष्णन बहु आयामि बिधिभा के धनी होने के साथ थि देश की संस्क्रिती को फ्यार करने वाले बैक्ति भी थे कि हम बात करते हैं लोग डॉक्टर रादा किसनन की राजनीती में आगमर हुआ राजनीती में इनका क्या काम रहा क्या समय देख लिए तें जब भारत को सुतनता मिली वो समय जवाहलाल नहिरू ने रादा किसनन से यह आग्रह किया कि वह विसेष्ट रादूत की रूम में सो राजनेक कारियों की पूर्ती करें जो आपका सोव्य संग था रूस उसी कहस्ता है कि उन्नी सोव्य संग का विक्टन हो गया था तो अलग लग हुए एक उन्नी सो इकानवे तक सोव्य संग था नहरू जी की बात को स्विकारते हुए डॉक्टर रादाकसन ने 1947 से 1949 तक सम्मिधान निर्वात्री सभा की सदस्के रूम में कारिकियों पहले यह सोव्य संग में राजदूत का काम किया रूने भारत की तरप से और उसके बाद 1947 से उन्नी सो अनंचास तक सम्मिधान निर्वात्री सभा की सदस्के रूम में कारिकियों संसद में सभी लोग उनके कार और वेवार की विएद पिसंसा करते थी अपने सफल अकादमिक केरियर के बाद उन्होंने राजनेतिक में राजनेतिक में अपना कदम रखा तेरह मई 195 से में 1962 तद विदेश के उपर राष्ट्रपति रहे गिया कि में नेeaसें भार्राश्रपतिय गया में पिसाद की तुल्ला में इनका कारकाल काफी चुनोती हो बारा रहा क्योंकि आपने देखा होगा भारत और चीन और पाकिस्तान से आपका भारत का योगदुगाई से 62 और 65 में तीर में 62 में आपका चीन से योग दूए और 65 में आपका पाकिस्तान जिसमें चेन के साथ भारत को हाल का सामना करना पड़ा था वहीं दूसरी और दो पिधानमंत्रियों का दियांत भी इन्हें के कारकाल के दौरान ही हुआ था वहीं दो पिधानमंत्रियों का का काल आपका इन्हें के का आक दकी कारकाल के द्ध्रो रन वुदा उनकी काम को लेकर साथ वालों को उनके वीच वीच कम होता था सम्भाद जाना तो पाकिस्तान से जब 1965 में आपका योटATA तो इसमें आपकी जीत हुई थी ठीक है चीन में हर वी दे डॉक्टर राधा किष्णन को मिले सम्मान वावावड की बात करें मिलू तो सिच्छा और राजनीती में उर्तक्रेश्ट एवदान देने के लिए डॉक्टर राधा किष्णन को सन 1905 में सर्वोच अलंकरन भारत दृतन से सम्मानित किया गया है क्षिए डॉक्टर शाब को निज सचंवंद में भारत का सर्वोच सम्मान भारत दिलतन से सम्मान किया गया व nossos सबाइटर से राधा किष्ण ई किसमान में उनके जनम दिवस पास सेप्टम्बेर को 166 की रूम में मनाने की घौश्न कि पास सेप्टम्बेर कू उनका डॉक् आपका सिक्षर दिवस मनाया जाता है सर 1922 में डॉक्टर राधा पिसुन को बेटिस अकेडमी का सदस बनाया गया और आंगे पॉप चौन पाल ले इनको गूल्डन स्पर भेट किया इंग्लिस इंग्लेंड सरक्राद्वारा इनको और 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 ओप मैरिक का सम्माम प्रात्वन डॉक्टर राधा किष्णर ने भारतिये दर्शन सास्तर एवं धरम के ऊपर अनेक किताबें लिखें जैसे गौतम बुद्ध्या हो गया जीवन और दर्शन धरम और समाई भारत और और विश्ण आदी ब्यक्तर किताबें अंग्रेजी में लिखते थे उनीश्व सर्षट के गरतन दिवस पर डॉक्टर राधा किष्ण ने देश को संबूधित करते हुए यह स्पर्ष्ट किया था कि वह अब किसी भी सर्थ के लिए राष्ट्पती नहीं पर ना चाहिए औ और बात और राष्ट्पती यह उनका आख्री बासर्ण रहा है देख लिए इनकी पुस्तकों की बात करते देख लिए यह कभी पुस्त के पूंच लेता है आपसे अब बात करते हैं डॉक्टर सरफल्टी राधा किस्णन की मित्ति डैत 17 अप्रेल 1905 को एक लंबी बीमारी के बाद डॉक्टर राधा किस्णन का निर्धन होगा तो याद रखना है इनका निर्धन होगे सिख्षा की छेत में उनका युदान हमेशा याद किया जाता है इसलिए पांस से अप्टम्बर को सिख्षक दिवस मना कर डॉक्टर साहब को किपिती समान ब्यक्त किया जाते हैं इस दिन देश के विख्याद और उत्करिष्ट सिख्षकों को उनकी य जाता किस्णन को मर्डव फ्रांत 1975 में अमेरिकी सरकार द्वारा टैम प्लटन पुरुषकार से सम्मानित किया जाता है जो पी धरम के छेत में उद्द्यान के लिए प्यदान किया जाता है इस पुरुषकार को गहन करने वाले यह पिथम केर इसाई संपदाय की बेक्ती थे तो यह थे आपके डॉक्टर सरफ परनी ज्यादा किस्णन तो आगे अम लोग बात करेंगे अमेली किलास में डॉक्टर जाकिर हो सन्थ तीसरे रास्पटी आपके कौन थे डॉक्टर जाकिर हो से उनके बारे में लोग जानेंगे ठीक है